हाय, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वनकम। और आ गया आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज एक टॉपिक ऐसा बताने जा रहा हूँ भाई साहब, बड़े सारे लोगों को ये चिंता थी मेरी, बहुत ज़्यादा जो लोग मेरी परवाह करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं कि डॉक्टर साहब ने वैक्सीन क्यों नहीं लगवाई अभी तक, डॉक्टर साहब ने वैक्सीन क्यों नहीं लगवाई अभी तक, क्यों नहीं लगवाई, आखिर अभी तक मैंने वैक्सीन क्यों नहीं लगवाई, आज बता देता हूँ। और आज इस पर मोहर लगने वाली है। जी हाँ, इस टॉपिक पे मोहर लगेगी, क्योंकि जो बात मैं पिछले छः महीनों से चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था और आज वही बात करी है। कुछ एक्सपर्ट्स ने बोला है, राय दी है हमारे पीएम जी को, क्या दी है वैक्सीन के बारे में। जी हाँ, हेल्थ एक्सपर्ट ने हमारे प्रधानमंत्री जी को राय दी है। और एक्सपर्ट कौन है? एक्सपर्ट डॉक्टर्स हैं एम्स के और नेशनल कोविड टास्क के मेंबर। इन लोगों ने राय दी है कि सर, जिनको कोविड हो गया हो तो उनको वैक्सीन अभी फ़िलहाल ना लगाई जाए। समझ गए मतलब क्या? अब बताता हूं मैं और फिर आगे पूरी कहानी बताता हूं आखिर है क्या ये किस्सा। मुझे कोविड हो चुका है, मैं हमेशा और मैं कितने वीडियो इसके ऊपर बना चुका हूं, आप लोगों को बता चुका हूं कि अगर आपके अंदर नेचुरल इम्यूनिटी बनी हुई है तो कोई ज़्यादा छेड़छाड़ मत करो। रो आपको याद होगा मैंने कोविड आईजीजी एंटीबॉडी का अपना कितनी बार टेस्ट कराया, तीन बार करा चुका हूँ, हर बार बनी हुई आई, इसलिए मैंने अभी तक वैक्सीन नहीं लगाई। क्यों? इस बात का बहुत बड़ा प्रूफ पहले मिलना चाहिए क्या नेचुरल इम्यूनिटी के ऊपर वैक्सीन लगाने का कितना फ़ायदा होगा, नंबर वन। नंबर टू, इस समय ये देखा गया कि इन एक्सपर्ट का भी ये कहना है कि पिछली बार जब मास वैक्सीनेशन किया गया, जब सबको बोल दिया गया कि आप तब तभी कोरोना फैला। रीज़न कि पहली चीज़ कि जो एक्सपर्ट ने ओपिनियन दी है उन्होंने वार्न किया है कि मास मास यूज़, इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ और इनकम्प्लीट वैक्सीनेशन से इस वायरस का स्ट्रेन चेंज हो सकता है। मतलब कि वो कहते हैं कि हर एक को वैक्सीन मत लगवाओ, वैक्सीन सिर्फ उनको लगवाओ जो हाई रिस्क ग्रुप हैं, जो कोमॉर्बिड कंडीशन है, जो ओल्ड एज वाले हैं, यानी कि जो पहले चल रहा था वही ठीक था। यंग पेशेंट में नेचुरल इम्यूनिटी बनने दो, जी हाँ, उनको ज़्यादा छेड़छाड़ मत करो, क्योंकि इस तरह से और इतनी भीड़ हो जाती है कि नहीं भी कोविड होना हो तो वहाँ हो जाता है उस भीड़ में जाके। और यही हुआ था सेकेंड वेव के जो शुरुआत, मैंने ये बात बोली थी, अगर आप मेरे वीडियो उठा के देखेंगे इस सेकेंड वेव में कि ऐसा क्यों हो रहा है कि जब से हमने 18 साल वालों को अलाउ किया 45 से ऊपर वालों को अलाउ किया विदाउट कोमॉर्बिड कंडीशन, तभी ये एकदम से फैलना शुरू हुआ। ऐसा क्या था कि जो भी वैक्सीन लगवाने जाता था उसको थोड़े दिनों बाद फीवर हो जाता था, कोविड हो जाता था। तो कहानी कुछ ना कुछ, और ये डेल्टा वायरस का जो स्ट्रेन आया दिल्ली में, उसके पीछे एक ये रीज़न भी दिया जा रहा है कि जो मास्क हमने इनकम्प्लीट वैक्सीनेशन किया, पूरे मास्क का किया, ये जो यूज़ शुरू किया कि हर एक को वैक्सीनेट करो, ये ठीक नहीं है। तो ये राय दी गई है कि अगर जिनको कोविड हो गया है उनकी नेचुरल इम्यूनिटी बन जाती है, उनको बनने दो, हम वेट। और हालांकि सरकार ने पहले ही बोल दिया था कि तीन महीने बाद आपको वैक्सीन लगानी है अगर आपको कोविड हो गया है। ये इंस्ट्रक्शन पहले भी आ चुकी थी कि आपकी इम्यूनिटी तीन महीने तक तो बनी रहती हैं। मैं बोलता हूँ तीन से छः महीने तो मिनिमम बनी रहती हैं, ठीक है। और नेचुरल इम्यूनिटी का मतलब सिर्फ कोविड एंटीबॉडी ही नहीं होता, नेचुरल इम्यूनिटी का मतलब T cell, B cell immunity भी होता है, जो हमारे बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म होती हैं। तो मैंने वैक्सीन इसलिए नहीं लगवाई थी क्योंकि मैंने बताया था कि मुझे हो चुका है, मेरी नेचुरल इम्यूनिटी बनी हुई है। मैं ये बात हर बार बोल रहा था, हर दो तीन महीने बाद वीडियो लेकर आता था, हर बात आपको बोलता था, और आप ये बात समझ नहीं पा रहे थे कि मैं आखिर क्यों पीछे था। रीज़न, रीज़न ये कि कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है natural immunity is the better immunity. अगर आपको कोविड हो गया है, जो आपकी नेचुरल इम्यूनिटी है उसको बनने दो। और कोविड वैक्सीन फिलहाल अभी के लिए, आगे के लिए ठीक है, हम सबको वैक्सीनेट कर देंगे, फिलहाल अभी एक्सपर्ट बोल रहे हैं। और एक्सपर्ट कौन-कौन है? इंडियन पब्लिक हेल्थ एसोसिएशन है, Indian association of private preventive and social medicine, ये जो संस्था है इन्होंने भी यही बोला है कि भाई जो हाई एज ग्रुप वाले हैं, जो कोमॉर्बिड कंडीशन है, सिर्फ उसी को वैक्सीनेट करो, 18 साल से ऊपर सबको वैक्सीनेशन कर देने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि ये देखा गया कि वायरस में जो स्ट्रेन में चेंजेस आए, जो डेल्टा, अल्फा, फलाना ढिमका, ये वैक्सीनेशन के बाद ही चेंजेस आए। मतलब आप जितना वायरस पे अटैक करने की कोशिश करते हो, वायरस अपना रूप बदल लेता है। वायरस अपना रूप बदलता है तो आपको भी अपना रूप बदलने की ज़रूरत है। हालांकि कुछ लोग कहेंगे यार, और ये भी राय दी जा रही है कि जो डेल्टा वायरस है इस पे अगर वैक्सीन को काम करना है तो कोविशील्ड वैक्सीन को वापस से आपको चार हफ्ते बाद लगानी पड़ेगी, क्योंकि ये देखा जा रहा है कि कोविशील्ड वैक्सीन जब डेल्टा वायरस पे जब इतने लेट लगा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं पाई गई। 60% इफेक्टिविटी है सेकंड डोज के बाद डेल्टा वायरस पे। तो वो एक अलग टॉपिक है, उस पर अलग बनाऊंगा। लेकिन ये भी कहा जा रहा है, जैसे यूके ने भी वापस से अपना प्रोग्राम जो पहले बोला था कि हम तीन महीने बाद लगाएंगे वैक्सीनेशन कोविशील्ड की सेकंड डोज, उन्होंने वापस से चार हफ्ते कर दिया या शॉर्ट कर दिया उसको। तो यही यहाँ के एक्सपर्ट भी कह रहे हैं कि सर इसमें कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है कि हम अपने वैक्सीनेशन को बार बार बदल रहे हैं, हमें बदलना ही पड़ेगा। ये जो बहुरूपिया वायरस है इसको लड़ने के लिए अगर वो अपना रूप बदलता है तो हमें भी अपना रूप बदलना है। रिश्तों के भी रूप बदलते हैं, नए नए सांचे में ढलते हैं। यही ज़िंदगी की कहानी है दोस्तों। और मेरी बात कितनी एक्यूरेट थी जो मैं पिछले आठ महीने, मुझे अक्टूबर में हुआ था, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ऑलमोस्ट नौ महीने हो गए हैं, मेरी इम्यूनिटी अभी तक बनी हुई है, इसीलिए मैंने वैक्सीन अभी तक नहीं लगवाई। आज ये जवाब मैं सबको बता रहा हूँ। अब जिसको जो बोलना है बोल लीजिए, आप वैक्सीन से डरते हो, फलाना है, ये है, वो है, लेकिन मेरा यही, और ना मुझे कोई कोमॉर्बिड ऐसी कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, छोटी मोटी ऑटोइम्यून डिसऑर्डर हो सकता है, हालांकि मैं उसकी मेडिसिन छोटी मोटी लेता रहता हूँ, कोई इतना सीरियस इशू नहीं है, लेकिन मुझे लगता है नेचुरल इम्यूनिटी अगर बन गई है तो मैं छेड़छाड़ अपनी बॉडी से बिल्कुल नहीं करूँगा, क्योंकि डॉक्टर के के अग्रवाल का किस्सा एक ऐसा किस्सा है जहाँ पे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करता है कि शायद अगर उन्होंने वैक्सीन ना लगाई होती, शायद ऑटोइम्यून जो उनका सिस्टम था क्या हुआ उसके साथ, क्या वो दोबारा से एग्रीवेट हो गया, क्या हुआ कुछ नहीं पता है। लेकिन हाँ, वैक्सीन लगानी चाहिए, सिर्फ पहले अभी उन्हीं को वैक्सीन लगाओ जिनको ज़्यादा ज़रूरत है, 45 प्लस वालों को लगाओ, कोमॉर्बिड कंडीशन वालों को लगाओ। अभी सबको वैक्सीनेशन देने का मुझे भी समझ में नहीं आता, लेकिन ये डिमांड राज्य वाले कर रहे थे, सबको लगाओ, सबको लगाओ, सबको लगाओ, क्या बोलें। एक तो पॉलिटिक्स शुरू हो जाती है, वैक्सीन नहीं है, वैक्सीन नहीं है, वैक्सीन नहीं है, हैं आप सबको लगाते नहीं हो, 18 साल से ऊपर को सबको लगाओ। अबे भाई, कुछ साइंटिफिक एविडेंसेस भी होते हैं, कुछ नेचुरल इम्यूनिटी भी होती है, कुछ स्ट्रेन में बदलाव भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये इतना सिंपल नहीं होता कि वैक्सीन सबको लगा दी तो सब ठीक हो जाएंगे। और ये एविडेंस यही था कि जैसे ही वैक्सीनेशन सबके लिए खोला गया, जो भी वैक्सीनेशन सेंटर पे जा रहा था वहाँ से कोविड लेके आ रहा था। रीज़न रीज़न क्या था? एक तो भीड़ इतनी थी वहाँ पे, आप पालन नहीं करते थे मास्क का, दूसरा इनकम्प्लीट जो वैक्सीनेशन हुआ उससे स्ट्रेन चेंज हो गया, और डेल्टा वायरस ने दिल्ली में जो तूफान मचाया वो सबको पता है। तो अल्टीमेटली अब ये सरकार को डिसाइड करना है किसको वैक्सीन देनी है, किसको वैक्सीन नहीं देनी। लेकिन ये बात मैं पहले दिन से बोलता आ रहा हूँ, और बाद में मैंने ये भी बोला था तीन तीन महीने से पहले तो बिल्कुल ना लगवाएं वैक्सीन। अब मैं बोलूँगा छः महीने से पहले वैक्सीन बिल्कुल ना लगवाएं अगर आपको कोविड हुआ है तो। Thank you very much. क्योंकि कोविड वैक्सीन की भी कौन सी हंड्रेड परसेंट गारंटी है भाई? ये जो मर्जी बोलते हैं कि हंड्रेड परसेंट डेथ को रोकती है कोविड वैक्सीन, मैं बिल्कुल नहीं मानता। हमारे सामने एग्जाम्पल हैं doctor K K Agarwal, doctor Shekhar Agarwal, doctor Bhandari, और ऐसे ना जाने कितने हैं। अभी आरएमएल की भी एक स्टडी आई है कि 90 परसेंट लोगों को वैक्सीन लगी हुई थी, फिर भी 10 परसेंट ग्यारह परसेंट लोगों को कोविड हुआ, लेकिन डेथ किसी की नहीं, वो ये बोलते हैं। सर जो बाकी जो डेथ हुई है डॉक्टर्स की, उसके ऊपर भी तो स्टडी करो ना कि उनकी क्यों हुई वैक्सीनेशन लेने के बाद। मैं वैक्सीनेशन के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं हूँ मैं, लेकिन वही बोलूँगा, ये एक्सपर्ट की राय, मैं बिल्कुल यही पहले भी बोलता था, जिनको कोमॉर्बिड कंडीशन है, जो 45 से ऊपर के एज ग्रुप है, जो ओल्डर एज ग्रुप है, पहले उनको वैक्सीन दी जाए, क्योंकि वो सबसे बड़ा, और वहीं पे ही ठीक चल रहा था, जब तक उनको दी जा रही थी सब ठीक चल रहा था। जैसे ही 18 साल से ऊपर वालों को शुरू किया गया, जैसे ही 45 साल विदाउट, तो एकदम से पता नहीं क्या हुआ, ये स्ट्रेन में क्या चेंज आया। तो इसी पे एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि भाई इस तरह के वैक्सीनेशन से स्ट्रेन में चेंज आ सकता है इनकम्प्लीट, क्योंकि हमारे पास इतनी वैक्सीन नहीं है कि हम एक दिन में सबको वैक्सीनेट कर दें।
तो थैंक यू वेरी मच. तो अब आप समझ गए होंगे कि मैंने वैक्सीन क्यों नहीं लगवाई। भाई मेरा दिमाग पहले दौड़ता है, जहाँ पे लोग एक साल बाद पहुँचते हैं मैं पहले ही पहुँच जाता हूँ। अब आप बोलोगे सर आप तो पंडित हो, प्रिडिक्शन करते हो। सर थोड़ा सा दिल और थोड़ा सा दिमाग लगा के काम करता हूँ। भेड़ चाल में मैं नहीं फंसता हूँ, मैं कभी भेड़ चाल में नहीं गया हूँ। मैं वही करता हूँ जो मेरा दिमाग बोलता है। और दिमाग और दिल दोनों ये बोलते थे, नवनीत तेरी नेचुरल इम्यूनिटी बनी हुई है, तू वेट कर, बस फालतू। हाँ, जिसको कोविड नहीं हुआ है उसको लगवानी चाहिए। जो 45 से ऊपर के हैं और कोमॉर्बिड कंडीशन है, जिनको कोविड नहीं हुआ है उनको जरूर लगवानी चाहिए, मैं फिर बोल रहा हूँ। और ओल्ड एज वालों को भी लगवानी चाहिए जिनको कोविड नहीं हुआ है। थैंक यू वेरी मच. आपका अपना डॉक्टर नवनीत कालरा लेकर आता रहेगा इसी तरह के अच्छे अच्छे टॉपिक आपके सामने। और जाते जाते शशि कपूर आपको कोई गाना ना सुनाए, ऐसा हो नहीं सकता। इतनी अच्छी खुशखबरी मैंने दी आपको। बहुत सारे लोगों की टेंशन आज खत्म हो गई होगी, सही बता रहा हूँ। जितना बड़ी टेंशन आज मैंने खत्म करी है लोगों की, शायद ही कभी हुई होगी। तो इसी बात पे <clears throat> क्या अरे बोल दूं, कह दूं, आप भी सोचोगे सर एक घिसा पिटा गाना डॉक्टर शशि कपूर क्यों गाते हैं बार बार, मेरा फेवरेट गाना है कह दूं तुम्हें। हाँ हाँ, मैं तो कब से कह रहा था, अरे या चुप रहूं, चुप रहना पड़ता है, गाइडलाइंस ऐसी हैं। अरे दिल में मेरे आज क्या है, मेरे दिल में यही था कि वैक्सीन मैंने क्यों नहीं लगवाई। तू बोले तो जानू गुरु तुमको मानू, चलो ये भी वादा है। हाँ हाँ, तो ये वादा है मेरा आपके साथ चलने का। और जो मैं बोलता हूँ बहुत सोच समझ के बोलता हूँ। मैं फिर बोलता हूँ, मैं छोटा सा डॉक्टर हूँ, तुच्छ डॉक्टर हूँ, लेकिन मेरी बातें बहुत आगे की होती हैं। अपनी तारीफ़ खुद नहीं करता हूँ, आप लोग मेरी तारीफ़ कर दीजिएगा अगर आपको ये टॉपिक पसंद आया हो, आपको वीडियो पसंद आया हो। और क्योंकि कुछ चीज़ें यहाँ से आती हैं, कुछ चीज़ें एक्सपीरियंस से आती हैं, कुछ चीज़ें दिल से आती हैं, और सबका मिला जुला के रूप बनता है डॉक्टर नवनीत कालरा शो। अब आप कहोगे बहुत ज़्यादा हो गया, अब सर बस कर दो, इतनी तारीफ अच्छी नहीं होती, नज़र लग जाएगी। थू, नज़र नहीं लगेगी यार, तुम लोग मेरे साथ हो, क्या नज़र लगेगी। Bye, thank you very much.